जिले के कानोड कजवे में गुरुवार शाम को एक ऐसा घटना करम देखने को मिला कि लोगों में चर्चा का विश्य बन गया जिस यूवती ने बीच बाजार रोडवेश बस के परिचालक को लकड़ी से पीट दिया उसी से थाने जाकर माफी मांग ली रताबगर से उदैपुर को जा रही रोडवेश बस में धर्यावत से सवार हुई एक यूवती जमना कीर और परिचालक राजिन्र सिंग के बीच उडन गिलहरी देखने की बात को लेकर बहस हो गई महिला ने परिचालक पर अबद्रता करने का रोप लगाते वे कानोड बस सिस्टेंट पहुँचते ही परिचालक के साथ मारपीट करते वे अन्यवाहन में बैटकर कजबे से निकल गई जिसके बाद मोके पर पहुंची कानोर पुलिस ने महिला वो यात्रियों से लदी रोडवेज बस को ठाने ले गए जहां यूती ने परिचालक से माफी मांगते वे राजी नामा कर लिया कजबे के मुख्य चुराहे पर हुई इस तरह की घटना के बाद काफी संख्या में लोग थाने पहुंच गए वहीं बस में सवार यात्रियों ने भी परिचालक का पक्ष लेते वे महिला को ही गलत ठहराया थानादिकारी देविंदर सिंग देवल ने बताये कि महिला को थाने राय गया जिसने कारवाई नहीं चाहने का प्रार्थना पत्र देते वे परिचालक से माफी मांगी इस पूरे घट्नाक्राम में करीब देड़ घंटे से अधिक समय तक यात्रियों को परिशान होना पड़ा माराना प्रिताप वीर सावरकर और महा सत्यों के जोहर के इतिहास से छेड़ छाड एवं पाठ्षिक्रम में